Investment classes में आप सभी का दिल से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट स्टॉक के बारे में, उनसे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ को हम डिटेल में कवर करेंगे। सो उन स्टॉक में से कोई भी स्टॉक आप लोगों के पास है किसी भी लेवल पे, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। सो सबसे पहले हम बात करेंगे bajaj finance लिमिटेड के बारे में। सो bajaj finance लिमिटेड की अगर हम आज के दिन के परफॉर्मेंस की बात करें तो आज के दिन तो पूरे बाजार में हमें एक अच्छे खासे प्रेशर देखने को मिला, जिनके चलते स्टॉक में भी हमें लगभग एक सवा एक परसेंट की गिरावट देखने को मिला। लेकिन अगर हम शुरुआत की बात करें तो इन स्टॉक में हमें गैप डाउन गैप अप ही देखने को मिला था, जो कि मैंने आपको कल के दिन ही बताया था, क्योंकि जिस प्रकार के इसने कल के दिन तेज़ी के साथ क्लोजिंग दिया था टॉप पे, तो पूरे चांसेस था कि वो तेज़ी आज के दिन में कंटिन्यू रहे। और हमने सोचा था कि इसने आज के दिन एक ऑल टाइम हाई को टच कर सकता है। देखो, टच करना या फिर ब्रेक करना और उसके ऊपर क्लोजिंग दिखा के फिर से फर्दर रैली दिखाना वो एक अलग पार्ट है, और सिर्फ टच करके फिर नीचे आ जाना वो एक डिफरेंट पार्ट है। सो अगर हम बात करें आज के दिन bajaj finance अपना ऑल टाइम तो नहीं बट फिफ्टी रुपी हाई जो कि एट ज़ीरो फोर थ्री के आसपास इस लेवल को वो टच करते हुए हमें देखने को मिला एग्जैक्टली, जो कि एक फिफ्टी टू वीक हाई है। तो ऑल टाइम हाई कितना है एट ज़ीरो फाइव ज़ीरो। सिर्फ सात पॉइंट के चलते हमें अगर इस पॉइंट को वो टच कर देता, अगर फिफ्टी वन भी वो दिखा देता एट ज़ीरो फाइव वन, तो हेडलाइन बन जाता कि bajaj finance ने दो साल बाद अपना ऑल टाइम हाई भी हमें टच करते हुए देखने को मिला। तो इसके पीछे का भी दोस्तों एक रीज़न है। अगर हम उस रीज़न की बात करें तो सबसे पहले आप हाईलाइट को ही देख पा रहे होंगे, चार अक्टूबर यानी कि आज ही के दिन दस सवा दस बजे के आसपास ये न्यूज़ आया था, जो कि कंपनी ने अपना fifty two week high touch करते हुए देखने को मिला था। हमें ऐसा लगा था ऑल टाइम हाई भी वो टच कर सकता है। उसके पीछे का रीज़न है कि हम कुछ ब्रोकरेज हाउस वो bajaj finance के क्यू टू के नंबर को लेके बहुत ही ज़्यादा वो बुलिश है कि कंपनी के जो क्यू टू के नंबर आने वाले हैं वो बहुत ही शानदार आने वाले हैं, जिनके चलते जो उन्होंने बाइंग रेटिंग उन्होंने मतलब दिया था हाल ही में, इतने टॉप पे होने के बाद भी, एकदम बॉटम पे होने के बाद भी bajaj finance को जो उन्होंने बाइंग के टारगेट दिया था लगभग दस हज़ार, किसी ने नौ हज़ार पाँच सौ तक स्टॉक जा सकता है, वो भी एक साल के अंदर, तो उस टारगेट को दोस्तों मेंटेन रखते हुए देखने को मिला। तो उसके पीछे का रीज़न रखा उन्होंने कि क्यू टू के जो नंबर रहेंगे हर चीज़ों में वो आपको बहुत ही शानदार देखने को मिलेगा। उसके अगर हम कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ों को देखें, सबसे पहले कंपनी के अगर हम लोन बुक की बात करें तो उसमें आप देख पा रहे हैं जो कि ट्वेंटी फाइव परसेंट के आपको ग्रोथ देखने को, ट्वेंटी सिक्स परसेंट के आपको एक ग्रोथ देखने को मिल सकता है, जो कि अगर आप डेटा से कंपेयर करोगे तो पहले तो सिक्सटी सेवन पॉइंट सिक्स लाख जो कि इंक्रीज हो गई, इस बार आपको एट्टी फाइव पॉइंट थ्री लाख के आसपास ये डेटा आपको देखने को मिल सकता है। ये दोस्तों एक्चुअल डेटा नहीं, ये तो ब्रोकरेज हाउस एस्टिमेट लगा के चल रहा है। एक्चुअल डेटा तो हमें कंपनी के क्यू टू के नंबर आने के बाद ही पता चलेगा। देन अगर हम बात करें कस्टमर फ्रेंचाइजी, सो ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट डेटा है, जो कि पिछले बार सितंबर में दो हज़ार बाईस के हम बात करें, आप देख पा रहे हैं sixty two point nine one M M था, जो कि इस बार इंक्रीज हो गया आपको seventy six point five six तक ये डेटा आपको देखने को मिल सकता है, जो कि लगभग three point five eight M M के आपको ग्रोथ देखने को मिल जाएगा।
देन कंपनी की अगर हम डिपॉजिट बुक की बात करें तो वो भी आपको बहुत ही शानदार डेटा देखने को मिल सकता है, क्योंकि पिछले साल अगर आप देखोगे 2022 में लगभग 39,422 करोड़ के जो आपको डिपॉजिट बुक था, जो कि इस बार इंक्रीज होकर इस सितंबर में लगभग आपको 55,000 के आसपास ये डेटा आपको जाते हुए देखने को मिल सकता है, जो कि लगभग आप बोल सकते हो 40% के जंप। और अगर हम कंपनी के एसेट अंडर मैनेजमेंट की बात करें यानी कि AUM की, तो उसमें भी आपको लगभग 33% के आपको ग्रोथ देखने को मिल सकता है, जो कि आप इस डेटा को भी कंपेयर कर सकते हो पिछले डेटा से। तो सारे डेटा को अगर जोड़ के देखा जाए, फ्रेंचाइजी की बात करें, लोन बुक की बात करें, सरप्लस की बात करें या फिर हम एसेट मैनेजमेंट की बात करें, तो सारी चीज़ें हमें रिपोर्ट के हिसाब से जो देखने को मिला कि इस प्रकार के bajaj finance के Q2 के नंबर हमें देखने को मिल सकते हैं। तो अगर इस प्रकार के नंबर आ जाते हैं तो आप ऐसा बोल सकते हो उसके बाद बाजार इस प्रकार के नंबर को अच्छे खासा थम्स अप भी आपको देते हुए देखने को मिल सकता है। और वाकई अगर वैसे भी देखा जाए कि कंपनी के जितने भी क्वार्टर नंबर रहते हैं, कल के दिन में हमने इस पॉइंट को कवर किया था कि हर क्वार्टरली बेसिस पे इतने बड़े कंपनी होने के बाद भी हर क्वार्टरली bajaj finance के नंबर आपको ऊपर ही जाते देखने को मिल जाएगा। मतलब कोई म्यूटेड ग्रोथ भी नहीं है, आपको हर बार हर थ्री मंथ का डेटा आपको अच्छे देखने को मिलेगा हर बेसिस पे। तो अगर इस बार के नंबर भी उस प्रकार के आ जाते हैं तो आपको पता है कि टेक्निकल के हिसाब से फंडामेंटल तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग है कंपनी, दो साल पुराना जो लेवल है जो कि आज के दिन इसने कोशिश भी किया था, तो सिर्फ ऐसे नहीं कि कल के दिन में ब्रेक कर सकते हैं, बट ब्रेक करना और उसके बाद फिर से फर्दर तेजी दिखाना, उसके लिए तो कंपनी के नंबर स्ट्रॉन्ग होना ही चाहिए। तो कंपनी के नंबर शायद सेवनटीन अक्टूबर को है, तो देख लेते हैं कंपनी के नंबर किस प्रकार के आते हैं। वाकई अगर इस प्रकार के आते हैं और बाजार के एस्टिमेट के हिसाब से भी आते हैं तो सिर्फ ये पुराना 2000 मतलब जो दो साल के पुराना लेवल है सिर्फ वो ब्रेक ही नहीं होगा। उसके बाद एक जो ब्रोकरेज हाउस टारगेट भी दे रहे हैं, कोई 9500, कोई 10000, कोई 12000, उस लेवल तक भी ये स्टॉक धीमे धीमे करते आपको जाते हुए देखने को मिल जाएगा। तो बहुत ही अच्छी कंपनी। हाँ, किसी को अभी अगर एंट्री लेनी है तो इतना कहना चाहूँगा 10 या 12 दिन बाद कंपनी के नंबर है, कंपनी के एक्चुअल नंबर देख लेना। ये जो डेटा आज के दिन देखने को मिला इसके ऊपर ब्लाइंड ही मत, मतलब बिलीव मत करना, कंपनी के नंबर एक्चुअल में देख लेना। उसके बाद चाहो तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आठ हज़ार की जगह स्टॉक को आप अगर साढ़े आठ हज़ार भी खरीद लोगे तब भी आपका रिटर्न बन जाएगा। लेकिन ब्लाइंड ही जाके खरीदोगे और नंबर अगर ख़राब आता है तो आपको पता है कि bajaj finance गिरता भी बहुत बड़े, तो जाना तो जा सकते हो बट नंबर देख के अगर आप जाओगे तो आपके पोर्टफोलियो के लिए बहुत ही बेस्ट साबित हो सकता है। द नेक्स्ट स्टॉक की बात इन्फोसिस लिमिटेड। सो इन्फोसिस की बात करें आज के दिन लगभग एक परसेंट के हमें तेजी देखने को मिला। सो इन्फोसिस में आज के दिन एक छोटा सा हमें पॉजिटिव न्यूज़ देखने को मिला, जो कि हाल ही में माइक्रोसॉफ्ट और इन्फोसिस के हमें एक बहुत बड़े पार्टनरशिप देखने को मिला, जो कि एआई जनरेट से रिलेटेड। तो उसी का थोड़ा सा हमें स्टेप उठाते हुए देखने को मिले। तो अगर हम इस न्यूज़ की बात करें तो आपको पता है कि इतने बड़े साइज की कंपनी है तो आए दिन कुछ ना कुछ इस कंपनी से रिलेटेड आपको छोटा मोटा पॉजिटिव न्यूज़ देखने को मिल जाता है। तो ऐसे नहीं होगा कि उसी न्यूज़ के जरिए स्टॉक आपको भागते हुए देखने को मिल जाएगा। तो बड़े साइज की कंपनी है और बड़े साइज की कंपनी में इस प्रकार की न्यूज़ आपको आए दिन कुछ ना कुछ देखने को मिल जाता है। सो वैसे अगर हम इन्फोसिस लिमिटेड की बात करें तो बहुत ही कमाल की कंपनी है। अगर आप ऐसे स्टॉक को तीन साल पाँच साल टाइम देने के लिए रेडी हो तो डेफिनेटली इसमें बहुत ही लो रिस्क में आपका अच्छे खासे पैसा बनते हुए देखने को मिल जाएगा, वो भी एक कंसिस्टेंसी। तो एक कंसिस्टेंसी तेजी के बाद एक कंसिस्टेंसी आपको गिरावट भी देखने को मिले और एक लंबे कंसोलिडेशन भी आपको स्टॉक में, जो कि हर आईटी स्टॉक में आपको देखने को मिलेगा। पूरे आईटी स्टॉक में हमें एक बहुत बड़े गिरावट, बहुत बड़े प्रेशर या फिर बहुत बड़े कंसोलिडेशन देखने को मिल रहा है। सो जितना आपको पता है अभी सबसे बड़े इस कंपनी के लिए टास्क है कि कंपनी के क्यू टू के नंबर, जो कि बारह अक्टूबर यानी कि नेक्स्ट वीक को इस कंपनी के आपको क्यू टू के नंबर देखने को मिल जाएगा। और क्यू टू के नंबर सिर्फ इस बार नहीं, हर बार इस कंपनी के क्यू टू के नंबर बहुत ज़्यादा हमें इंपॉर्टेंट देखने को मिल जाते हैं। और इसके पीछे का रीज़न है कि रिएक्शन, जिस प्रकार के बाजार उम्मीद लगा के चलते हैं इस ऐसे बड़े कंपनी को, और आपने देखा होगा अगर उम्मीद के हिसाब से बहुत ख़राब आता है तो स्टॉक में इतने ब्लू चिप कंपनी होने के बाद भी एक एक दिन में स्टॉक दस दस बारह बारह परसेंट गिर जाता है। तो इतना कहना चाहूँगा, कोई अगर सोच रहे कि अभी एंट्री लेने के बारे में, क्योंकि स्टॉक थर्टी परसेंट डाउन है, मतलब डिस्काउंट में चाहो तो आप ऐसे भी बोल सकते हो, तो ब्लाइंड ही मत खरीद लेना, क्योंकि स्टॉक नियर बाई उसी लेवल पे है जहाँ से स्टॉक पिछले दो बार गिरा था, वो भी नंबर के चलते। तो नेक्स्ट वीक नंबर देखना बारह अक्टूबर को, उसके बाद अगर नंबर अच्छे आ जाते हैं तो कोई बात नहीं, चौदह सौ की जगह पंद्रह सौ भी खरीद लोगे तब भी आपका रिटर्न बन जाएगा। नंबर खराब आता है तो स्टॉक में फिर से अगर छः सात परसेंट गिरावट होता है, स्टॉक अगर फिर से तेरह सौ साढ़े बारह सौ पे आता है तो भी आपके लिए शानदार ही अच्छे लेवल रहेगा, उसमें आप और भी अच्छे खासे इन्वेस्टमेंट करके चल सकते हो। बहुत ही कमाल की कंपनी है, मतलब जितना गिरे मतलब ऐसा पैनिक करने की ज़रूरत नहीं है। So deepak nitrite, so deepak nitrite की बात करें आज के दिन लगभग एक सौ एक परसेंट का हमें गिरावट देखने को मिला। पिछले एक मंथ की बात करें तो लगभग दस साढ़े दस परसेंट की गिरावट। पिछले सिक्स मंथ की परफॉर्मेंस की बात करें तो आज भी देखा जाए तो लगभग फिफ्टीन से लेके सिक्सटीन परसेंट की पॉजिटिव तेजी। और आप देख पाएंगे जब भी स्टॉक बाईस सौ पचास के आसपास आता है तब भी स्टॉक में एक अच्छे खासा हमें प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल जाती है। सो deepak nitrite की बात करें आज के दिन एक छोटा सा हमें पॉजिटिव न्यूज़ देखने को मिल रहा है, जो कि डेट भी आप देख पाएंगे चार अक्टूबर। सो deepak nitrite दोस्तों इनकॉर्पोरेट हमें करते हुए देखने को मिले, जो कि उनके जो होल्ली ओनर सब्सिडी है, सो विद इन्वेस्टमेंट ऑफ लगभग फाइव करोड़ के आसपास। तो अगर हम इस कंपनी की बात करें जो deepak nitrite की हमें होल्ली ओनर सब्सिडी देखने को मिल जाता है, तो ये कंपनी करते क्या है वो भी आप देख पाए। तो इंगेज दोस्तों बिजनेस में ऑफ इंटर आलिया प्रोवाइडिंग की बात करें, प्रोजेक्ट इंजीनियरिंग की बात करें और प्रोक्योरमेंट उसकी बात करें और फिर कम्युनिकेशन की बात करें, मैनेजिंग कंसल्टेंसी सर्विस की बात करें तो इन सारी चीज़ों में इस कंपनी की हमें एक अच्छे खासे योगदान भी देखने को मिल जाता है। तो नो डाउट अगर आप चाहो तो इस पॉइंट को एक छोटा सा पॉजिटिव पॉइंट के हिसाब से भी आप ज़रूर कंसिडर करके चल सकते हो। साथ साथ अगर हम और एक पॉजिटिव पॉइंट की बात तो कंपनी के टेक्निकल, तो टेक्निकल के हिसाब से देखें तो आप देख पाएंगे लगभग पिछले कई टाइम से, लगभग दो साल से ऑब्वियसली पूरी केमिकल स्टॉक में हमें गिरावट देखने को मिल रहा है। तो स्टॉक फिर से धीमे धीमे कर जहाँ से स्टॉक बा-, बार बार बाउंस बैक करता है, जो कि टू थाउजेंड, दो हज़ार फिफ्टी के लेवल से स्टॉक दोबारा से हमें उसी लेवल पे आते हुए देखने को मिले। तो जो लोग सोच रहे थे कि मौका हमारे छूट चुका है, तो फिर से आपके पास ये स्टॉक मौका बनते हुए देखने को मिले। तो आप चाहो तो बिना नंबर देखे बिना भी अगर ये कंपनी आपको अच्छे लगते हैं तो इस दो हज़ार के लेवल पे एक स्टॉल में आप ज़रूर लगा के चल सकते हो। देन आखिरी स्टॉक है दोस्तों हमारा एक ऐसा स्टॉक जो कि बहुत ही रेयर हमें इस प्रकार की तेज़ी देखने को मिल जाती है, लोग जो कि लगभग तीन सौ तीन परसेंट की तेज़ी, जो कि कंपनी के नाम है नेस्ले इंडिया। और इसके पीछे का रीज़न है कि कल के दिन बाजार क्लोज होने के बाद कंपनी के मैनेजमेंट के साइड से एक बहुत ही शानदार न्यूज़ हमें देखने को मिला था इस कंपनी से रिलेटेड, जो कि प्लीज़, अ, के नाइनटीन अक्टूबर को इसी मंथ को कंपनी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की मीटिंग रखेंगे, जिनमें कंपनी अनाउंसमेंट करेंगे रिजल्ट, साथ साथ डिविडेंड, साथ साथ आपको स्प्लिट भी शायद से देते हुए देखने को मिल सकता है। तो इन्हीं के चलते हमें स्टॉक में आज के दिन अच्छे खासे बाएं देखने को मिला। देगा नहीं देगा, किस प्रकार का रेशियो रहेगा वो तो हमें नाइनटीन अक्टूबर को ही पता चलेगा। तो कोई सोच रहा है कि इनको खरीदने के बारे में तो प्लीज़ एक बार कंपनी के नंबर देखना और किस प्रकार के रेशियो देता है, देता है या नहीं देता है, तब चौदह वर्ष में इसके बारे में विचार कर सकते हो। सो वीडियो कोई डाउट है कमेंट।